दोस्तों, युवा जोश से सराबोर नई टीम इंडिया अब करेगी हार्दिक पांड्या की कप्तानी में श्रीलंका पर उन्हीं के घर में चढ़ाई। टी ट्वेंटी सीरीज में पार होने वाली है रोमांच की सारी हदें। बस थोड़ी ही देर में शुरू होने वाला है पहला और सबसे खतरनाक टी ट्वेंटी मैच। तो आखिर कब और कहां खेला जाने वाला है इंडिया और श्रीलंका के बीच रोंगटे खड़े कर देने वाला पहला टी ट्वेंटी मुकाबला? कितने मैच कुल खेले जाएंगे इस सीरीज में? आखिर किन धुरंधर खिलाड़ियों को मिला है श्रीलंका के खिलाफ जलवा दिखाने का मौका? ये सब कुछ हम आपको बताएंगे, साथ ही में पिच रिपोर्ट, मौसम का हाल और कहां देख सकते हैं आप ये मैच, वो भी बिल्कुल मुफ्त में। सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, टीम इंडिया श्रीलंका को क्लीन स्वीप कर पाएगी या नहीं, कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आप तो जानते ही हैं कि उनतीस जून की ऐतिहासिक शाम rohitsharma की कप्तानी वाली टीम इंडिया ने सत्रह साल बाद बारबाडोस के मैदान पर भारत का झंडा गाड़कर टी ट्वेंटी विश्व कप की ट्रॉफी अपने नाम की और इतिहास के पन्नों में अपना नाम सुनहरे अक्षरों में लिखवाया। इसी के साथ करोड़ों हिंदुस्तानियों के चेहरे पर मुस्कान और दिलों में खुशियां वापस आई। आखिर हो भी क्यों ना, सत्रह साल बाद भारत ने टी ट्वेंटी विश्व कप की ट्रॉफी अपने नाम की है और ऐसे में जश्न तो बनता ही था। लेकिन दोस्तों, समय का पहिया और क्रिकेट का रोमांच कभी खत्म नहीं होता है। अभी तो टी ट्वेंटी विश्व कप जीत का जश्न थमने का नाम भी नहीं ले रहा था कि अब दौर आ चुका है नए समय का। रोहित और कोहली ने टी ट्वेंटी क्रिकेट से संन्यास का ऐलान कर दिया। वहीं वर्ल्ड कप के तुरंत बाद shubmanGill की कप्तानी में भारत जिम्बाब्वे टी ट्वेंटी सीरीज खेलने गई थी और वहां चार एक से ऐतिहासिक जीत दर्ज कर अपना दबदबा कायम रखा। लेकिन अब उसके बाद भारत की युवा ब्रिगेड बहुत जल्दी अब एक नए देश पर एक नए कप्तान के नेतृत्व में टी ट्वेंटी की जंग के लिए चढ़ाई करने को तैयार हो चुकी है। जी हाँ, आपको बता दें, टी ट्वेंटी के विश्व चैंपियन जो जिम्बाब्वे में टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद भारतीय टीम श्रीलंका देश का दौरा करेगी, जहां टीम इंडिया को तीन टी ट्वेंटी मैचों में श्रीलंका की टीम से दो-दो हाथ करने हैं। पिछले दिनों बीसीसीआई ने इस सीरीज के लिए पंद्रह सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है, जहां टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के हीरो हार्दिक पांड्या कप्तानी करने के लिए वापस आ रहे हैं। तो वहीं जिम्बाब्वे के खिलाफ जलवा दिखाने वाले कई बड़े-बड़े खिलाड़ी भी अब श्रीलंका के खिलाफ जौहर दिखाते नजर आएंगे। हालांकि बुमराह की कमी इंडिया को खल सकती है, क्योंकि अभी भी उन्हें इस टीम में मौका नहीं दिया गया है। लेकिन अब अमेरिका के मुकाबले में श्रीलंका में समय और हालात सब कुछ बदलते नजर आएंगे। जी हां, आपको बता दें, भारत और जिम्बाब्वे के बीच होने वाली तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला सत्ताईस जुलाई को खेला जाएगा। इसके अगले ही दिन दूसरा मैच हो जाएगा, यानी बैक टू बैक लगातार दो मैच होंगे। ये सभी मुकाबले भारत में शाम को सात बजे से शुरू होंगे। इसके आधे घंटे बाद यानी कि साढ़े छह बजे टॉस होगा। मुकाबले रात ग्यारह बजे तक खत्म भी हो जाएंगे। और अभी तक आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप देख रहे थे, भारतीय टीम के मैच रात में आठ बजे से शुरू हो रहे थे, वहीं सुबह छह बजे भी जारी रहते थे। लेकिन अब आपको नए समय पर मुकाबले देखने को मौका मिलेगा, इसलिए समय को नोट कर लीजिए और ये सभी मैच आप अपनी टीवी स्क्रीन पर स्टार स्पोर्ट्स के चैनल पर निश्चित समय पर लाइव देख पाएंगे।
वहीं इसकी live streaming Disney plus Hotstar के ऐप पर की जाएगी, तो इसे मिस तो बिल्कुल भी मत करिएगा। इसके लिए हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम श्रीलंका के पल्लेकेले के लिए रवाना हो चुकी है। सारे के सारे मैच यहीं पर खेले जाने वाले हैं। ये सीरीज बेहद महत्वपूर्ण है और इसके लिए कप्तान हार्दिक पांड्या भी कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं। श्रीलंका ने भी बीती रात अपनी बेहद खतरनाक टीम का ऐलान कर दिया। उसे देखते हुए अब बिना समय गंवाए भारतीय कप्तान हार्दिक पांड्या ने भी युवा धुरंधरों से सजी हुई एक ऐसी खतरनाक प्लेइंग इलेवन का ऐलान किया जिसका हर एक खिलाड़ी अपने आप में ब्रह्मास्त्र है। तो ऐसे में पहले टी ट्वेंटी मैच के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन पर नजर डालते हैं तो खूंखार shubmanGill के साथ जायसवाल की खतरनाक जोड़ी हमें ओपनिंग करते नजर आएगी। नंबर तीन पर मोर्चा संभालेंगे abhishekSharma, उनका साथ निभाते हमें धुरंधर विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन नजर आएंगे। वहीं पांचवीं पोजीशन सौंपी जाएगी शिवम दुबे के कंधों पर। छठे नंबर पर बैटिंग करेंगे खुद कप्तान हार्दिक पांड्या, तो सातवें पोजीशन पर RinkuSingh संभालते नजर आएंगे। आठवें पोजीशन पर RaviBishnoi और WashingtonSundar स्पिन डिपार्टमेंट में अपनी जादुई फिरकी से तहलका मचा सकते हैं। तो वहीं पेस डिपार्टमेंट KhaleelAhmed और mukesh kumar के कंधों पर रहने वाला है। इन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ भारतीय कप्तान हार्दिक पांड्या पहले टी ट्वेंटी में हमें श्रीलंका की खटिया खड़ी करते नजर आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, श्रीलंका को भी हल्के में बिल्कुल नहीं लिया जा सकता। भले ही उनकी टीम टी ट्वेंटी विश्व कप में कुछ खास नहीं कर पाई हो, लेकिन टीम में एक से बढ़कर एक मैच विनर खिलाड़ी जरूर हैं। कप्तान वानिंदु हसरंगा के नेतृत्व में पथुम निशंका, कुशल मेंडिस, धनंजय डिसिल्वा, एंजेलो मैथ्यूज और मथिशा पथिराना, नुवान तुषारा जैसे गेंदबाजों के होते हुए भारतीय बल्लेबाजों के लिए चुनौती आसान तो नहीं होने वाली है। वैसे आपको क्या लगता है, टीम इंडिया श्रीलंका के खिलाफ तीन जीरो से ये टी ट्वेंटी सीरीज जीत पाएगी या नहीं? कमेंट में जरूर बताइए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, भारत और जिम्बाब्वे के बीच खेले गए अंतिम टी ट्वेंटी मुकाबले में ऐसा मैच देखने को मिला जिसे देखकर पूरा क्रिकेट जगत दांतों तले उंगलियां दबाने पर हो गया मजबूर। भारतीय बल्लेबाजों ने भी जिम्बाब्वे के गेंदबाजों को बनाया जमकर निशाना, तो वहीं जिम्बाब्वे के गेंदबाजों ने भी मैच को पलटने की करी पूरी कोशिश। तो आखिर भारत ने जिम्बाब्वे के सामने कितने रनों का रखा पहाड़ जैसा लक्ष्य, कप्तान गिल ने कितने रनों का दिया योगदान, कैसे ये मुकाबला देखकर हर कोई हो गया दंग। इस रोंगटे खड़े कर देने वाले मुकाबले की पूरी हाईलाइट हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, rohitsharma और shubmanGill में कौन बेहतर कप्तान है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारत और जिम्बाब्वे के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का अंतिम यानी पांचवां टी ट्वेंटी मैच हरारे के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में जिम्बाब्वे के कप्तान sikandarRaza ने टॉस जीतकर भारतीय टीम को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया और खुद गेंदबाजी करने का फैसला किया। भारत की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर एक बार फिर यशस्वी जायसवाल और shubmanGill की जोड़ी मैदान पर उतरी। वहीं जिम्बाब्वे की तरफ से पहला ओवर लेकर आए खुद कप्तान sikandarRaza। भारत के दोनों ओपनर बल्लेबाज आक्रामक अंदाज में नजर आ रहे थे। sikandarRaza की पहली ही गेंद पर यशस्वी जायसवाल ने अपना प्रचंड रूप दिखाते हुए शानदार छक्का जड़ दिया, लेकिन उसके बाद अंपायर ने उस गेंद को नो बॉल करार दे दिया था। फिर क्या, भारतीय टीम के लिए ये सोने पर सुहागा था। बिना गेंद के भारतीय टीम का स्कोर सात रनों तक पहुँच चुका था। फिर sikandarRaza के ओवर की पहली ही गेंद पर एक बार फिर जायसवाल ने आक्रामक अंदाज दिखाते हुए एक और छक्का जड़ दिया और टीम इंडिया को बेहतरीन शुरुआत दिला दी। लेकिन जिम्बाब्वे की कप्तान sikandarRaza इस छक्के का बदला लेते हुए ओवर की चौथी गेंद पर जायसवाल को क्लीन बोल्ड कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिए और भारतीय टीम को पहला झटका केवल तेरह रनों के स्कोर पर लगता है। जायसवाल टीम के लिए पांच बॉल पर बारह रन बनाकर पवेलियन चले गए, लेकिन कप्तान shubmanGill मैदान पर टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए अब नए बल्लेबाज abhishekSharma आ चुके थे। भारतीय टीम का स्कोर पहले ओवर में केवल पंद्रह रन एक विकेट पर बन पाया। अभिषेक और गिल पर टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी। वहीं जिम्बाब्वे की तरफ से दूसरा ओवर लेकर आए RichardNgarava बेहद ही खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे। भारतीय बल्लेबाजों को इस ओवर में काफी परेशान कर रहे थे। एक एक रन के लिए दोनों बल्लेबाज तरस रहे थे और इस ओवर में दोनों खिलाड़ियों ने केवल दो रन जोड़ पाए। दो ओवर में टीम इंडिया का स्कोर केवल सत्रह रनों तक बन पाया था। विकेट की तलाश में जिम्बाब्वे के तरफ से तीसरा ओवर लेकर आए FarazAkram। इनका स्वागत abhisheksharma ने अपने अंदाज में पहली ही गेंद पर शानदार छक्का लगाकर किया और टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया। वहीं चौथी गेंद पर shubmanGill ने भी अपना प्रचंड रूप दिखाकर शानदार चौका जड़ दिया। इसके बाद भी गिल रुकने का नाम नहीं लिए। पांचवी गेंद को भी चौके में तब्दील कर भारतीय टीम के स्कोर को तीन ओवर में तैंतीस रनों तक पहुंचा दिया। दोनों बल्लेबाज मैदान पर सेट हो चुके थे। जिम्बाब्वे के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाने में ये कोई कसर नहीं छोड़ रहे थे। जिम्बाब्वे की तरफ से विकेट की तलाश में चौथा ओवर लेकर आए टीम के सबसे खतरनाक तेज गेंदबाज blessingmuzarabani। इनका भी स्वागत abhisheksharma ने दूसरी गेंद पर करारा प्रहार करते हुए शानदार चौका जड़कर किया। भारत का स्कोर रॉकेट की रफ्तार से आगे बढ़ रहा था, लेकिन तभी मुजरबानी ने ओवर की पांचवी गेंद पर abhisheksharma को विकेट कीपर के हाथों कैच पकड़वाकर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया।